नमस्कार, मैं हूँ राम किंकर सिंह, दिल्ली तक की खास पेशकश में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि राजधानी दिल्ली में नई liquorpolicy यानी नई शराब नीति को लेकर के कितना हो हल्ला मचा है। तमाम जो विपक्ष है वो हमलावर है दिल्ली सरकार पर, और विपक्ष लगातार इस बात को हो हल्ला मचा रहा है कि किस तरह से आरोप लगा करके ये साबित कर रहा है कि कितना घोटाला हुआ है। अब जांच के बाद ही साफ हो पाएगा। आपने देखा कि इस पूरे वाकये में किस तरह से सब कुछ चल रहा है, लेकिन मैं ये सब कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि ये आप सब कुछ देख भी रहे होंगे। खास बात यह है कि राजधानी दिल्ली में एक सितंबर से पुरानी शराब पॉलिसी होगी और इस पॉलिसी के तहत जब ये पॉलिसी लागू हो जाएगी एक सितंबर से, तब लोगों को शराब मिलेगी। अब आपके जहन में बहुत सारे सवाल हो सकते हैं कि ये शराब कैसे मिलेगी, क्या जो नई शराब नीति लागू हुई थी जो कि नवंबर 2021 में लागू हुई थी और अब तक 31 अगस्त तक चलेगी, उसमें दुकान के अंदर कस्टमर जाता था और अपनी मनपसंद की ब्रांड चुनता था और उसके बाद से उसे ले आता था। लेकिन जब आप शराब खरीदने जाते हैं सरकारी दुकानों पर, जो कि नई शराब नीति लागू होने से पहले तक का आ, सिस्टम था, वो ये था कि विंडो से शराब बेची जाती थी। अब सवाल यही है कि जो एक सितंबर से शराब मिलेगी वो क्या विंडो के पास या जंगले के पास ही खड़े होकर मिलेगी, या फिर लाइन लगाकर वो शराब खरीदना पड़ेगा, या फिर अंदर जाकर के शराब की दुकान के अंदर जाकर के अपनी मनपसंद ब्रांड को आप ढूंढ सकते हैं। ये सवाल, इसका जवाब अभी तक नहीं है, क्योंकि इन्हीं सारी चीज़ों से जो लोग हैं वो भी हलकान हैं कि उन्हें आखिर पता चले कि किस तरह से जब एक सितंबर को ये चीज़ें होंगी तब किस तरह से वह अमली जामा पहनाया जाएगा। हालांकि जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तकरीबन चार, चार से चार दिन का वक्त है, तो ऐसे में मुझे लगता है कि हो सकता है कि इस पर काफ़ी क्लैरिटी मिले, लेकिन ये देखा गया है कि अभी तक इस मसले पर पूरी क्लैरिटी नहीं है। कई सारे रेस्टोरेंट ऑनर्स, बार्स से मैंने बात की और उन लोगों का ये कहना है कि पॉलिसी तो लागू हो जाएगी और उसमें सरकारी दुकानों से शराब मिलेगी, लेकिन अभी तक जो स्थिति है वो ये है कि अगर आपका कोई मनपसंद ब्रांड है, अव्वल तो वो नहीं मिलेगा, अगर वो मिल भी जाए तो भी बहुत कम क्वांटिटी में मिलेगा। यानी कि साफ है कि अभी भी अलग-अलग जगहों पर शराब की किल्लत है। अब सवाल यही है कि कितनी दुकानें होंगी जो एक सितंबर से खुलेंगी। दावा किया जा रहा है तकरीबन 400 से 500 ये सरकारी दुकानें होंगी जो तमाम सरकारी कॉरपोरेशंस चलाएंगे और लोगों को शराब मिलेगी। लेकिन अब देखना यह है कि अमूमन कितनी दुकानें खुल पाती हैं, क्योंकि जब ये, आ, विभाग की तरफ से कोशिश की गई और ये पता किया गया, तब देखा गया कि कई सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर कॉरपोरेशंस को शराब बेचने की दुकानें नहीं मिली और दूसरे कई ऐसी जगहें थीं जो नॉन कंफर्मिंग एरिया में पड़ती थीं, यानी वहां पर दो हज़ार 2024 के मास्टर प्लान के तहत या डीडीए के मास्टर प्लान के तहत वहाँ खोला नहीं जा सकता, तो अब उन्हें अनुमति नहीं मिलेगी। तो अब देखना क्या है कि ये जो दावा 500 दुकानों के खुलने का है, क्या वो सही फिट बैठता है, क्या इतनी ही दुकानें खुल पाती हैं या फिर इससे कम दुकानें खुल पाती हैं। खैर, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन शराब की किल्लत दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में है। अव्वल तो आप जहां भी जाएंगे वो दुकानें अधिकतर बंद हो चुकी हैं। कुछ एक ऐसे प्राइवेट दुकानदार हैं जो कि अपना स्टॉक ख़त्म कर रहे हैं और यही वजह है कि उन्होंने बहुत कम रेट पर, अब मुझे तो लगता है कि उन इलाकों में ज़रूर जाना पड़े, पड़ेगा। जैसे पहाड़गंज इलाके में भी कुछ ऐसी दुकानें मिली जहां पर इस तरह का डिस्काउंट रेट मिला। लेकिन सबकी कोशिश यही है कि किस तरह से ये शराब का स्टॉक ख़त्म हो जाए ताकि उन्हें कोई जिल्लत या जलालत न झेलनी पड़े। और सरकारी दुकानें ही एक सितंबर से उसका संचालन करेंगी, प्राइवेट दुकानों से संचालन बिल्कुल नहीं होगा। ऐसे में जो नए लोग हैं उनमें से क्या कुछ लाइसेंस आगे लेना चाहेंगे आ, या फिर इंतज़ार करेंगे कि कोई अगली पॉलिसी आए, क्योंकि नई पॉलिसी के तहत किसी भी प्राइवेट प्लेयर को शराब बेचने की इजाज़त नहीं होगी। अब देखना ये होगा कि एक सितंबर से जब ये शराब नीति लागू होती है तो दिल्ली में किस तरह की अवेलेबिलिटी होती है शराब की, क्योंकि इससे पहले अभी तक दिल्ली में शराब नीति कभी इस तरह का मुद्दा नहीं बनी है। पॉलिटिकल सिनेरियो में कभी इस तरह से डिस्कशन नहीं हुआ था और यही वजह है कि इस बार नई शराब नीति को लेकर के जो विपक्ष है वह सत्ताधारी पार्टी aamadmiparty पर पूरी तरह से हमलावर है और घोटाले का आरोप लगा रहा है। अब देखना यह है कि जांच का विषय है कि ये घोटाला किस तरह से हुआ और अगर ये हुआ तो इसका फ़ायदा किसे हुआ या फिर इसका नुकसान सरकार को हुआ या नहीं हुआ। हालांकि क्लेम ये किया जा रहा था कि जो जो शराब से आई हुई लागत है, शराब से जो कमाई है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी है, लेकिन जब आंकड़े आए तो पता लगा कि इसमें 3500 के करीब करोड़ के करीब इसमें घाटा हुआ है। बहरहाल पक्ष और विपक्ष में लगातार हम कई वीडियोस पर यह चर्चा कर चुके हैं, लेकिन आने वाले दिनों में अब देखना ये होगा कि किस तरह से यह शराब पॉलिसी लागू होती है। बहरहाल फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ और आपको बताएंगे आपके जीवन से जुड़ी ऐसी चीज़ें, ऐसा वीडियो जो सीधा आपसे ताल्लुक़ रखता है। फिलहाल मेरे सहकर्मी पवन के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे, तब तक आप लगातार देखते रहिए दिल्ली तक।